Hello students, कैसे हैं आप? This is Rajan Sir, I am quite well here and hope to God that you will be good, glad and healthy at your place. So students, UP Intermediate Class English में जो हमारी first poem है, Character of Happy Life. Sir Henry Wharton इसके poet है, Character of a Happy Life means सुखद जीवन के लक्षण. So Sir Henry Wharton जो इसके poet है, उनका life इस पांच जो है, वो 30 March 1568 यानि के 30 March 1568 में उनका जर्म हुआ and December 1639 और December 39 को उनकी मृत्यू हो गई. उनकी प्रोफाइल की बारत करें, तो Sir Henry Wharton was an English author, English के लेखक, डिप्लोमेट और पॉलिटिशन थे. He was born 30 March 1568 एट पैरिस और बॉक्टन और बॉक्टन ये इसके pronunciation है, दो तरीके से होते हैं. Malherb, Kent UK में, United Kingdom के Kent में, Malherb में इनका जल्म हुआ. He was one of the greatest English poet, बहुत ही महान लेखक माने जाते हैं. His father was Thomas Wharton and his mother was Eleonora Finch. कहता है कि उनके पिता Thomas Wharton थे और Eleonora Finch उनकी मदर थी. He graduated from Queen's College, Queen's College से वो graduate हुए in 1588, 1588 में. In 1625, he was elected MP4, Sandwich से वो Member of Parliament सेलेक्ट हुए. He was friend of boys, John Dunn and John Milton. John Dunn और John Milton एक बहुत ही famous writer हुए है. ये उनके समकालीन है और उनके मित्र भी रहे हैं. He wrote 21 poems including all his mysteries. कहता है उन्होंने 21 poems लेकी और जिसमें सामिल है, और ये उनकी कुछ प्रसिद्ध कविताएं हैं. During his lifetime, he published two works. उन्होंने दो कामों को publish किया. The Elements of Architecture, कहता है कि ये इनका फर्स्ट वर्क था जो 1624 में इन्होंने पब्लिश किया. And a Latin prose address to the king on his return from Scotland. कहता है, Scotland से लोटते हुए इन्होंने एक Latin prose को राजा को address करते हुए लिखा जो था 1633 में. He was knighted in 1604. Knighted means knight की उपादी दी जाती थी. तो इन्हें knight की उपादी दी गई जो हमारे यहां गुरुदेव रविंद राटेगोर को भी दी गई थी. जिन्होंने 1919 में जलिया वाला कांड होने के बाद उन्हें वापस return कर दिया था. So served as an ambassador to Venice, उन्हें Venice का ambassador बनाए गया in intermittently 1604, 1604 में से लेकर 1623 तग. And was a member of parliament in 1614 and 1625. कहता है कि member of parliament वो रहे हैं 1614 से लेकर 1625 तग. In 1624, 1624 में he became provost of Aton. Aton की provost बने and in 1627 और 1627 में he took off holy order. और उन्हें holy order का प्रुसकार मिला 1627 में. तो ये life span है हमारा sir Henry Wharton का और sir की उपादी ने मिली थी. So अब चलते हैं poem की ओर. So students कहता है कि सुखद जीवन के लक्षन क्या है? एक diplomate होते हुए उन्होंने जीवन के ऐसे मार्मिक छण को छुआ है. वो बताना चाहते हैं कि क्या है सुखद जीवन के लक्षन क्या धन, वैभव, यश, ख्याती है? So आईए जानते हैं. बहुत ही ideological thoughts यहां हम लोग find out करेंगे. How happy is he born or taught? चाहे सिक्षा से, चाहे जन्म से वो आदमी बहुत ही खुष है. कौन? That served not another's will. जिसे दूसरे की इच्छाओं के अधीन काम नहीं करना पढ़ता, ऐसा व्यक्ती हमेशा से खुष रहता है. Whose armor is his honest thought? जिसके इमांदार विचार ही उसके कवच हो, उसकी sealed हो ऐसा व्यक्ती and simple truth is at most. कहता है जिसके सर्वत्तम योग्यता, जिसकी सर्वत्तम योग्यता उसका साधान सच है. सच एक घुमा के बोलने वाला होता है, एक साधान सच की बात की गई है. So students कहता है आगे, कहता है, whose persons not his masters are, जिसकी तिवर भावनाएं, तिवर इच्छाएं, उसकी मालिक न हो, whose soul is still prepared for death, और जिसकी आत्म अम्रित्यों के लिए सदेव तत पर रहे, सदेव तयार रहे, untied unto the world with care, बड़ी सावधानी के साथ, और इस संसारिक मोह से अपने आपको अलग रखे, मुक्त रखे, of princely love or vulgar breath, चाहे उन्हें राज शाही प्रेम हो, या उनके बारे में कोई बुरा भला कहे, लेकिन उसे प्रभावित ना कर सके, यानि के चाहे साथी प्रेम से, या अपने बारे में अप शब्दों से, जो अपने आपको मुक्त रखे, ऐसा व्यक्ति ही, सदेव, खुस व्यक्ति होता है, कहता है, जिसका अपना जीवन, अपवाहों से फ्रीड हो, मुक्त हो, जिसका जीवन, अपवाहों, तमाम प्रकार के अपवाहों से मुक्त हो, ऐसा जीवन, कहता है, कि जिसकी अंतरात्मा ही इज हो, इसकी शशक्त शरण इस्थली हो, यानि कि जो अपनी अंतरात्मा के नीचे ही विश्राम करता हो, शरण में रहता हो, अपनी अंतरात्मा की ही आवाज मानता हो, कहता कि who's state can neither flatter's field जिसका सामराज है जिसके चारो तरफ सामराज मिस जहां तक भी उसका उट बैट है उसका आना जाना है यानि कि उसका अपना सामराज है किसी भी प्रकार के flatter's चापलूस जी अजूरी यसमैन टाइप के लोगों से जो मुक्त रहता हो किसी भी प्रकार की चापलूसी से फिरी रहता हो नोर रोइंस मेक आपरेसर सिग्रेट यहां तक कि अगर वो बरबाद भी हो जाए उसका नुकसान भी हो जाए उससे आगात भी हो जाए तो वो रोना लेकर ना बैढ़ जाए वो उसके व्योग में ना बैढ़ जाए ऐसा व्यक्ति हमेशा सुखी रहता है आगे सर हेंड्री वोटन कहते हैं कि कहता है जो इरशाना करता हो किसी से उपर उठने का मौका मिलाओ इरशाना करता हो चाहे उसे अच्छे प्रकार से या किसी भी मीन प्रकार से ऐसे व्यक़िती से भी जो इरिशा ना करता हो, who never understood his how the best vows are given with praise, जो इस बात को कभी न समझता हो, कि किस प्रकार से प्रसंसा करके भी किसी को आघात पहुचाया जा सकता हो, no rules of state, but rules of good, ऐसा व्यक्ति कभी भी किसी देश का, किसी राज्य का नियम का पालन ना करता हो, और बस पालन करता हो, तो सिवाए अच्छाई के नियमों का पालन करता हो, ऐसा व्यक्ति सदेव खुश रहता है, who God dot late or early pray more of his grace than gift to land, कहता है कि जो ईश्वर की देर सबेर प्रार्थना करता हो, और प्रार्थना, gift और लैंड के लिए नहीं, बलकि ईश्वर की सरण के लिए, ईश्वर के येश्वर के प्रेम के लिए प्रार्थना करता हो, ईश्वर की सरण के लिए प्रार्थना करता हो, ना कि किसी उपहार या किसी जमीन जाइदाद के लिए ईश्वर की प्रार्थन ना करता हो, who entertains the harmless days, जो अपने दिन को अपने शमय को बिना किसी को के आघात के व्यतीत करता हो, with a well chosen book or friend, यच्छी, चुनिंदा, चुनिंदा पुस्तकों के साथ और चुनिंदा मित्रों के साथ, जो अपने समय का सदुपयोग करता हो, ऐसा व्यक्ति सदैव सुखी रहता है, कहता है कि इस मैन इज़ फ्री फ्रॉम सर्वाइल बैंड्स, किसी भी प्रकार की दास्ता से मुक्त रहता है, ऐसा व्यक्ति, आप होज टू राइज और फियर टू फॉल, कहता है कि किसी भी प्रकार के उत्थान की आसा और पतन का डर न सेल पैसा व्यक्ति अपना स्वामी खुद होता है दो नोट और प्लाइंट से भले ही उसके पास जमीन जैदाद धन समपदा वैभाव ना हो and having nothing, कुछ नहीं होते हुए भी ही है ताल, उसके पास सब कुछ होता है, उसके पास सब कुछ होता है, और इशी प्रकार का व्यक्ति सदैव अपने जीवन में सुखी रहता है, यही है सुखद जीवन के लक्षण, I hope आप लोगों ने जरूर एंजोए किया होगा, so take care of you, thank you, bye-bye, have a nice day students.